नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव की समाप्ति हो चुकी है। कल 10 नवंबर था और बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे कल घोषित हुए, जिसको लेकर अब NDA में खुशी की लहर है। मैं आपको बता दूं कि NDA की जीत हुई है इस बार के बिहार विधानसभा चुनाव में, और NDA की जीत होने के बाद से लगातार महागठबंधन और विपक्षी दल लगातार NDA पर जमकर हमला बोल रहा है। लेकिन आपको बता दें कि इस कड़ी में लोक जनशक्ति पार्टी के सुप्रीमो और जमुई से सांसद चिराग पासवान ने इस जीत पर, NDA की जीत पर ट्वीट करके बयान दिया। चिराग पासवान ने ट्वीट कर NDA की जीत पर खुशी तो प्रकट की है, लेकिन उन्होंने बीजेपी की जीत पर अपनी खुशी व्यक्त की है। यानी कि जदयू की जीत पर उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा है। उन्होंने जदयू को, जदयू पर निशाना साधा है और जदयू पर निशाना साधते हुए उन्होंने ये तक कह दिया है अपने ट्वीट में कि बिहार विधानसभा चुनाव में अगर NDA की जीत हुई है तो सिर्फ ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीत है, भाजपा की जीत है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि बीजेपी जो है उसे चौहत्तर मिले हैं, चौहत्तर सीट मिले हैं, तो साथ ही साथ RJD को 75 सीट मिले। RJD नंबर वन पे अभी है। उसके बाद से मैं बता दूं नंबर दो पर बीजेपी भारतीय जनता पार्टी को चौहत्तर सीट मिले और उसके बाद नंबर तीन पर मुख्यमंत्री nitish kumar की पार्टी यानी कि जदयू 43 सीट पर उसे जीत मिली है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि NDA को बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद 125 सीटें से उनको बहुमत मिली है, 125 सीटों के साथ उनको बहुमत मिली है और 110 महागठबंधन को मिला है। लेकिन आपको बता दें कि इसके बाद से लगातार महागठबंधन NDA पर निशाना साध रहा है। लेकिन इस कड़ी में चिराग पासवान ने ट्वीट करके NDA की जीत पर बीजेपी को बधाई दी है। आपको बता दें कि चिराग पासवान ने ट्वीट कर लिखा है, बिहार की जनता ने आदरणीय नरेंद्र मोदी जी पर भरोसा जताया है। जो परिणाम आए हैं उससे ये साफ है कि भाजपा के प्रति लोगों में उत्साह है। यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीत है। आपको बता दें कि चिराग पासवान जो कि लोजपा के सुप्रीमो हैं, लोजपा के अध्यक्ष हैं, उनकी पार्टी को मात्र महज एक सीट ही मिला है। तो वहीं मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा चुनाव खत्म हो चुका है, NDA की जीत हुई है, NDA को 125 सीट के साथ बहुमत मिली और महागठबंधन बैकफुट पे आ गया, 110 सीट के साथ महागठबंधन की हार हुई है। लेकिन इस बीच में चिराग पासवान ने ट्वीट करके NDA की जीत पर बीजेपी को बधाई दी है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीत कह दिया है उन्होंने NDA की जीत पर। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए NATION NEWS. धन्यवाद।